आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का फिर से स्वागत है हमारी आज की इस नई वीडियो में। बहनों, हम बता दें कि आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी जारी की जा रही है, जिसके अंतर्गत अब आंगनबाड़ी बहनों को भी पेंशन मिल सकता है। इसके लिए सीधे DPO द्वारा आप सभी को निर्देश पत्र दिया गया है और इस निर्देश पत्र में हम जानेंगे कि इन पेंशन का लाभ किन किन आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका को मिलने वाला है। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आपको पता लग सके कि किन किन जगह की आंगनबाड़ी सेविका और आंगनबाड़ी सहायिका इन दोनों बहनों को सरकार द्वारा आंगनबाड़ी बहनों को पेंशन का लाभ दिया जाएगा। और इसके साथ ही हम ये भी जानेंगे कि पेंशन के लाभ में आप सभी को कितने रुपए प्रति माह के तौर पे आपको पैसे दिए जाएँगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी आंगनबाड़ी बहनों को जानकारी मिल सके। इसके साथ ही आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो देखिए, जिस प्रकार से हमने बताया था आप सभी को कि आंगनबाड़ी बहनों को, आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों को पेंशन योजना के तहत वो उनको लाभ मिलने वाला है। इसी से संबंधित आप सभी के लिए पूरा जो ऑफिशियल यहाँ पे खबर है, आप सभी को यहाँ पे वेबसाइट के रूप में जारी किया गया है, जिसमें शीर्षक में पढ़ सकती हैं कि आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और सहायिकाओं को पेंशन योजना का लाभ, यानी अब इनको पेंशन योजना के तहत आंगनबाड़ी बहनों को पेंशन फॉर्म भरना होगा और इसके लिए फॉर्म भरने के लिए आप पढ़ भी सकती हैं कि DPO ने पेंशन फॉर्म भरने का निर्देश दिया। तो आइए पूरी खबर के बारे में जानते हैं किस प्रकार से यहाँ पे किन किन आंगनबाड़ी बहनों के लिए जारी की गई है। यहाँ देखिए, बाल विकास विभाग ने मानदेय पर कार्य करने वाले विविध आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और सहायिकाओं को विधवा पेंशन योजना का लाभ देने जा रही है। यानी अब आंगनबाड़ी के जितने भी अधिकारी हैं उनके द्वारा आंगनबाड़ी विधवा पेंशन का लाभ देने के लिए यहाँ पे आदेश जारी किया गया है, जो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा है। इस योजना के लाभ को देने के लिए यहाँ पे दिया गया है कि शामिल जिलों में शुरुआत हो चुकी है। बाल विकास विभाग ने कुल जिलों में एक सौ बानवे विधवा आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को लगभग इतने वर्कर्स के विधवा पेंशन स्वीकृत की गई है। यानी एक सौ बानवे में से लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा आंगनबाड़ी बहनों के लिए यहाँ पे जानकारी दी गई है कि इनको उस विधवा पेंशन का जो लाभ है मिल सकता है। फिर देखिए, दिया गया है इस संबंध में शामली जिले की आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और अधिकारियों को बाबर खान ने कहा कि पिछले वर्ष दिसंबर 2023 में आपने विभाग में कार्यरत विधवा आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों एवं सहायिकाओं का सर्वे कराया था, जिन सर्वे में 74 यानी चौहत्तर आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों में से 118 जो सहायिका हैं वो विधवा आंगनबाड़ी वर्कर्स में सूची में मिली थी। यानी इसका सर्वे कराया गया था कि कितनी ऐसी आंगनबाड़ी बहनें हैं जो विधवा हैं और उनको इन पेंशन का लाभ मिलेगा। इस सर्वे में 74 यानी चौहत्तर आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री यानी सेविका और 118 आंगनबाड़ी सहायिका का यहाँ पे नाम आया।
इसके बाद इन वर्करों को प्राप्त महिला को चिंतन करके पेंशन योजना का लाभ देने पर काम किया जा रहा है। इस ज़िले में ज़िले के सभी बाल विकास परियोजना अधिकारियों को चिन्हित किया गया और विधवा आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री सहायिका को विधवा पेंशन योजना स्वीकृत करने का निर्देश दिया गया। इनके लिए महिलाओं के लिए डॉक्यूमेंट लेकर विधवा पेंशन के लिए फॉर्म जमा करने का सेवा केंद्र को माध्यम से भरवाया जाएगा। यानी जो फॉर्म है आंगनबाड़ी केंद्र के माध्यम से ही जो है भरा जाएगा। जो सभी विधवा की, जो विधवा आंगनबाड़ी बहनें हैं, जिनका हस्बैंड नहीं है इस दुनिया में, उनको मिलने वाला है। फिर देखिए दिया गया है सर्वे के आधार पर चिन्हित एक सौ बानवे विधवा आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों में से सहायिकाओं में एक सौ अंठावन वर्कर्स की विधवा पेंशन स्वीकृत की गई है। यानी इतने जो वर्कर्स है इनको इस पेंशन का लाभ देने के लिए चुना गया है। इसके अलावा बाल विकास विभाग ने कार्यरत सोलह सौ सैंतीस आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री और सहायिकाओं के लगभग पंद्रह सौ इक्यानवे कार्यकर्तियों के सहायिकाओं को ई श्रम कार्ड बना भी चुकी है। यानी इस योजना के अनुसार लगभग इतने आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों का ई श्रम कार्ड बनाने के जो फैसला है ये भी लिया गया था और इसको भी यहाँ पे कर दिया गया है। लेकिन जो सबसे बड़ी खबर है जिसमें आंगनबाड़ी सहायिका और सेविका इन दोनों को विधवा पेंशन का लाभ मिलने वाला है। अब देखिए इसके बाद दिया गया है जिले में DPO का कहना है कि डीएम के निर्देशानुसार विभाग के द्वारा पात्र में आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री सहायिका के नियम अनुसार विभाग द्वारा चलाई जा रही है और विभागीय योजना का लाभ दिलाने के लिए प्रयास भी किया जा रहा है। यहाँ पे इस प्रकार से जो आंगनबाड़ी बहनें उनको दिया गया और फिर दिया गया है बाल विकास विभाग द्वारा अल्प मानदेय पर कार्य करने वाली आंगनबाड़ी महिला एवं विधवा पेंशन योजना का भविष्य से बेहतर करेंगी, क्योंकि आंगनबाड़ी वर्कर्स को बासठ वर्ष की उम्र में रिटायर होने के बाद विभाग कोई यहाँ पे सहायता राशि नहीं दी जाती है। यहाँ पे जो विधवा पेंशन है सिर्फ उन्हीं को मिलेगा जो जिनके पति अभी इस दुनिया में उपस्थित नहीं है, यानी उनकी मृत्यु हो चुकी है। लेकिन अगर आप सभी आंगनबाड़ी बहनें देखेंगे तो जो खबर है आप सभी को हम बता दें कि जो खबर है यूपी यानी योगी सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश से जारी की गई है और उत्तर प्रदेश की जितनी भी आंगनबाड़ी बहनें हैं उनके लिए पूरा खबर है। और उत्तर प्रदेश में बासठ वर्ष के बाद ही आंगनबाड़ी बहनों को रिटायर होने का निर्देश मिलता है, यानी रिटायर होने के यहाँ पे काबिल होती हैं। तो बासठ वर्ष के बाद अगर वो रिटायर्ड होती हैं तो उनके अगर पति इस दुनिया में उपस्थित नहीं है, यानी उनकी मृत्यु हो चुकी है, तो विधवा पेंशन का लाभ उनके आंगनबाड़ी केंद्र से फॉर्म भर के रजिस्टर्ड करना होता है और उसके बाद उनका लाभ मिलना होता है। लेकिन आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को हम बता दें कि सरकार द्वारा यानी अब योगी सरकार द्वारा तो ये फैसला लिया गया, लेकिन नई सरकार बनने के बाद यहाँ पे जो अन्नपूर्णा देवी हैं, जो आंगनबाड़ी बहनों की महत्वपूर्ण मांगे हैं उन पे काम कर रही हैं। पहले तो उन्होंने पाँच जो पंजिया है वो बंद कराई और उसके बाद आगे भी नई सरकार बनने के बाद आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही ज़्यादा काम और उनके लिए अच्छा कुछ किया जा सकता है, जिसमें उनका पेंशन भी दिया जा सकता है। यहाँ पे तो सिर्फ विधवा पेंशन की बात की जा रही है, लेकिन यहाँ से जब रिटायर्ड आंगनबाड़ी बहनें होंगी, वो विधवा हो या ऐसे हों, उनको भी पेंशन दिया जाना चाहिए। इसके लिए भी यहाँ पे जो चर्चा है आगे हो सकती है और इसके साथ ही आपके मानदेय वृद्धि के भी बारे में भी यहाँ पे बात चल सकती है। तो आप सभी आप सभी आंगनबाड़ी बहन इस बात को ध्यान में रखें कि इस नए सरकार बनने के बाद जो आपकी बाल विकास की मंत्रालय की मंत्री हैं, इनके द्वारा आंगनबाड़ी बहनों के लिए नए नए काम शुरू किए गए, जिससे उनको काफ़ी लाभ मिल रहा है। और इसी काम के अंतर्गत आगे भी आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत अच्छा किया जा सकता है। तो आप सभी उनको सपोर्ट करें और नीचे comment करें कि क्या नॉर्मल जो आंगनबाड़ी बहनें हैं, जो विधवा नहीं है, उनको भी विभाग द्वारा उनका जो विधवा पेंशन है या अलग से पेंशन बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। और इसके साथ ही आप comment ज़रूर कीजिएगा कि इस पेंशन में आपको प्रति माह कितने रुपए देने चाहिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को शेयर करें ताकि आंगनबाड़ी बहनों को जानकारी मिल सके और उसके साथ ही आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। हम फिर से ज़रूर मिलेंगे एक और नई और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।